फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बनाने वाले हैं aloo gobhi ki sabji, जिसके लिए मैंने दो प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन से चार हरी मिर्च और दो बड़े टमाटर काट लिए हैं। यहाँ पे गोभी और आलू को अच्छी तरीके से चॉप कर लिया है और एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इस पानी में हम गोभी को बॉईल करेंगे। गोभी में हम नमक और हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी मैंने इसलिए ऐड करी है ताकि गोभी के सारे बैक्टीरिया हट जाएँ। यहाँ पर गोभी बॉईल हो चुकी है। अब हम एक पैन में ऑयल लेंगे जिसमें हम गोभी फ्राई करेंगे। गोभी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है। अब हम एक प्याज लेंगे जिसे हम बड़ा बड़ा काट लेंगे और उसे भी हम इसी तरह फ्राई करेंगे। प्याज को हम ज़्यादा नहीं पकाएँगे, बस हम इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। अब एक पैन में ऑयल लें जिसमें जीरा, दालचीनी और तेज़पत्ता ऐड करें। साथ ही साथ प्याज और मिर्ची भी ऐड करें। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे अच्छी तरीके से पकाने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। अब हम एक बाउल लेंगे जिसमें हम मसाले ऐड करेंगे, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें अपना भीगा हुआ मसालों का पेस्ट ऐड करेंगे और पानी डालकर अच्छी तरीके से भूनेंगे। यहाँ पे मेरा मसाला अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए गोभी, आलू, प्याज को ऐड करेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसे हम स्लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक पकने देंगे। इसे हम धनिया से गार्निश करेंगे और आपकी आलू गोभी बनके तैयार है।